हेलो एवरीवन, और कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज का वीडियो है बुधवार से गुरुवार तक का वीडियो है। तो आ, मैंने ये वीडियो आ, मतलब वेनसडे की नाइट से स्टार्ट किया है, मतलब रात से। तो अभी मैं रात का खाना बना रही हूँ और फिर कंटिन्यू मैंने थर्सडे तक वीडियो है ना वो किया है। तो बस यहाँ पर देखिए फटाफट से मैं खाना बना रही हूँ। आते से ही मैंने पहले थोड़े बहुत कपड़े चेंज किए, अपने कपड़े हाथ मुँह धोए, इसके बाद बस मैं खाना में लग गई हूँ। तो यहाँ पर अभी मैं चावल निकाली, उनको साफ़ की हूँ। आज मैं चावल बना रही हूँ क्योंकि कार्तिक भी आ, नहीं रह पाता है हम लोग तो एक चोट नहीं खाते हैं, आ, मतलब इतना सर्दी जुकाम है, थोड़ी थोड़ी खाते हैं और वो भी गरम गरम खाते हैं। आ, मैं क्यों झूठ बोलूँ, लेकिन यह है बासी नहीं खा रहे हैं क्योंकि इतना बनाती ही नहीं हूँ मैं कि बच जाए। बहुत ही कम बनाती हूँ, इतना कि उनके लिए रख देती हूँ और मैं तुरंत के तुरंत गरम गरम खा लेती हूँ, क्योंकि सर्दी हो रही है ना, तो इस कारण से आ, मैं पहली बार ऐसा कर रही हूँ, नहीं तो ना कितना भी सर्दी जुकाम कुछ भी रहता है ना, तो ऐसा नहीं है कि मैं बिल्कुल से ही कोई चीज़ का परहेज़ करूँ। तो मैंने ऐसे परहेज़ वगैरह ज़्यादा नहीं किया है। तो बस मेरा तो जो भी इच्छा होती है खाने पीने की तो वो मैं खा पी लेती हूँ, और मुझे पता नहीं क्यों आ, लेकिन सर्दी जुकाम ना हमेशा से ही रहती है। मैं जब से यूट्यूब पर आई ना तो मैं आप लोगों को बताती रहती हूँ ना, इससे पहले भी मुझे ना सर्दी जुकाम बना ही रहता है, ठीक ही नहीं होता है। लेकिन इस बार तो मैं दवाई खा रही हूँ, और दवाई करवाई मैंने, तो देखते हैं आराम लगता है कि नहीं, फिर मैं आप लोगों को बताऊँगी। और यहाँ पर बस देखिए मैंने चावल जो है वो चढ़ा दिए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर ना थोड़ी सी चाय बना रही हूँ। तो इनके आने का टाइम होता है तब मैं चाय बनाना स्टार्ट करती हूँ, चढ़ा देती हूँ, ताकि ये भी थोड़ी सी गरम गरम अच्छी मसाला अदरक वाली चाय जो है वो पी लें। तो बताएं, और यहाँ पर मैं मॉर्निंग का जो काम है ना वो भी करते जा रही हूँ साथ के साथ। कार्तिक के लिए बादाम भिगो रही हूँ, तो ये मैं रोज़ नाइट में कर देती हूँ साइड बाय साइड काम। जब मैं खाना बनाती हूँ रात का, तब उसी टाइम मैं ये काम ना करते जाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए चाय जो है बन गई है, थोड़ी सी चाय मैंने ले ली। और बहुत ही कम आजकल ना पी रहे हैं, बहुत ही कम चाय, पता नहीं क्यों चाय ना बहुत कम इच्छा होती है पीने की। तो ज़्यादा से ज़्यादा ना मैं आधा कप ही चाय जो है ना वो लेती हूँ। और चाय अच्छी हो तभी मैं, भले ही वो थोड़ी सी बनी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा आधा कप लेती हूँ, नहीं तो आ, नहीं पीती हूँ फिर।
तो यहाँ पर देखिए फिर चाय पीने के बाद मैंने यहाँ पर ये थोड़ा सा आ, ये मिक्सचर जो है मैंने बनाया था। तो ये बिस्किट और टोस्ट का मिश्रण सूखा वाला मैंने बनाया था इसमें। टोस्ट और जो बिस्किट का आखिरी का जो चूरा सा टाइप का बचता है ना तो वही मैंने लिया है। उसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा और वो बेकिंग पाउडर ये दोनों चीज़ मिलाया है। और शक्कर तो मिलाने की ज़रूरत नहीं है, पर ये तो अपने अपने मिठास के अनुसार है कि किसको कितना मीठा पसंद है। तो मैंने ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक चम्मच डाली थी, यही जो खाने का चम्मच होते हैं ना, उसी चम्मच से मैंने एक चम्मच शक्कर डाल दी थी। और ये मैं थोड़ा ही बना रही हूँ, ज़्यादा नहीं बना रही हूँ। और अंदाजे से ही मैंने सारी चीज़ें और मतलब जितना चूरा वूरा सब बचा था तो मैंने मिक्स करके इस तरीके से सूखा ड्राई जो मिश्रण होता है वो बनाकर मैंने रख लिया है। तो देखिए पॉलीथीन में भी रखा हुआ है। और ये मैं थोड़ा सा बना रही हूँ कार्तिक के लिए, सुबह स्कूल में थोड़ा सा दे दूँगी टिफ़िन में करके, आ, कुछ मतलब साइड डिश में, मतलब जैसे कि कुछ और भी रखूँगी मैं और ये भी रख दूँगी। और यहाँ पर मैंने कुकर देखिए गर्म होने रख दिया है। तब तक मैंने यहाँ पर ये अच्छे से घोल लिया है और थोड़ा से दूध के साथ, और तेल भी डाला था थोड़ा सा, एक डेढ़ चम्मच। और यहाँ पर ये मैंने देखिए कोई जा वो नहीं रखा स्टैंड वगैरह नीचे कुकर के आ, कटोरी के नीचे। और उसके बाद मैंने सीधे कटोरी रख दी थी। और ये मुश्किल से पंद्रह मिनट ही मैंने बेक किया है और इतना अच्छा बना था सच में। ऊपर से मैंने बादाम, काजू और किशमिश थोड़े से इस तरीके से काट के ना डाल दिए थे। इतना स्पंजी और बहुत ही सॉफ्ट बना था सच में, बहुत ही ज़्यादा। मैं आप लोगों को आखिरी का दिखा नहीं पाई क्योंकि ना ये फिर निकाल कर मैं रख दी और उसके बाद फिर हम लोग अपने खाना पीना में जो है वो लग गए थे। तो ना बहुत ही अब नेक्स्ट बार बनाऊंगी ना तो फिर दिखाऊंगी आप लोगों को। तो यह भी हो गई है थर्सडे की मॉर्निंग। तो यहाँ पर मैं आलू जो है वो किस रही हूँ, तो मतलब ये कद्दूकस कर रही हूँ, बॉयल आलू है ये। और अभी मैं बस कार्तिक का जो टिफ़िन है वो बनाने की तैयारी कर रही हूँ। आटा मैंने देखिए लगा लिया है। तो अभी ये है ना, मैं आप लोगों को कल बताई थी, कार्तिक काफ़ी दिनों से बोल रहा था मम्मी आलू का पराठा खाना है। तो कल मैंने आलू है ना उबाल करके और थोड़े से मैंने छील करके रख लिए थे। तो आ, मैं मैश नहीं करी हूँ, आज मैंने कद्दूकस कर ली। उससे क्या है ना, एक भी गुठलियाँ टाइप में ना नहीं आएंगी और पराठे बहुत अच्छे बनेंगे।
तो बस यहाँ पर मैंने इतने ही आलू इसीलिए लिए कम, क्योंकि है ना आलू के पराठे हो या कोई भी पराठे हमेशा गरम गरम ही अच्छे लगते हैं। पराठे अगर थोड़े भी ठंडे हो जाते हैं ना तो फिर वो टेस्ट नहीं आता और वो मज़ा भी नहीं आता है। और ये तो खाने वाले हैं नहीं है, कितना भी बोलो पर आधा भी नहीं खाएँगे कि खा के चले जाएँ। बस एक आध टोस्ट या बिस्किट डुबो कर चाय में पी लेते हैं, हो गया। तो इसीलिए मैं सिर्फ उतने ही मैंने लिए जितने हम गरम गरम अभी खा सकें। तो कार्तिक को मैं टिफ़िन में दे दूँगी। और वो खड़े होके यहाँ पर ना बोल रहा था कि मम्मी मुझे तीन ठो पराठे रखना। तो ये करते हैं ना बच्चे लोग, शेयर करते हैं एक दूसरे से आ, सब लोग, तो इसीलिए वो एक्स्ट्रा करके ही मैं ले जाता है, मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो इसीलिए मैंने चार पराठे के हिसाब से बनाया, तीन वो लेके जाएगा, तीन तो देना नहीं चाहिए, लेकिन पता नहीं क्यों आ, मैं उससे बोलती भी हूँ कि चार रख दे रही, इससे अच्छा छोटा छोटा करके, तो नहीं वो इतने ही ले जाएगा, दो वो खाएगा और एक सबको <laughs> मतलब बांटेगा, ऐसे करता है। तो इसीलिए देखिए मैंने चार जो है ना वो लोई बना ली है। यहाँ पर साथ के साथ हस्बैंड के टिफ़िन की भी तैयारी करते जा रही हूँ, खाना बन रहा है। तो चाय बन गई थी, चाय काली वाली चाय ही बनी है और दूध मैंने चढ़ा दिया है कार्तिक बॉर्नवीटा बनाने के लिए, हल्का सा गुनगुना मैं कर दे रही हूँ। और यहाँ पर ये सब्ज़ी बना रही हूँ। तो आज मैं ना ऐसी सब्ज़ी दे रही हूँ जो <laughs> खाते नहीं है कभी, सच में पहली बार मतलब है ना, मैंने कहा अब खाएँ ना खाएँ मैं तो यही दूँगी, देखती हूँ कब तक नहीं खाते हैं। तो बड़े गुस्से की वजह से ना फिर मैंने ये पत्ता गोभी की सब्ज़ी ना बना रही हूँ। मुझे तो इतनी पसंद है सच में, इतनी मैं तो सूखी खा जाती हूँ, बहुत अच्छी लगती है पत्ता गोभी की सब्ज़ी। तो मैं ना आलू टमाटर के साथ बना रही हूँ, वो आलू मटर के साथ। सारा मसाला मैंने अच्छे से भून लिया था, आलू मटर हर चीज़। पर ऐसी सब्ज़ी दे रही हूँ ना तो पर ये भी है कि मैं एक काम कर दे रही हूँ कि इसके साथ ना मैं पराठे दे दे रही हूँ। तो अगर ऐसी सब्ज़ी भी होएगी, चाहे वो कोई भी जो नहीं खाते हैं ना, उसके साथ अगर मैं पराठा दे दूँगी ना तो ये बहुत अच्छे से खा लेंगे। तो पता नहीं क्यों पराठों के साथ ना कोई भी सब्ज़ी फिर चल जाती है, तो ऐसा करना पड़ता है मुझे। तो सच में यकीन नहीं हो रहा और मुझे नहीं हो रहा है तो आप लोगों को भी नहीं होगा। पता है क्या हुआ कल ना, ये सॉरी कल बोल रही, आज मैंने ये सब्ज़ी दी है ना और पराठे, इतनी सी भी सब्ज़ी नहीं छोड़ के आए हैं और कुछ भी बचा कर नहीं लाए थे, जबकि मैंने एक्स्ट्रा सब्ज़ी रखी थी कि चलो ये पराठे में हो जाएंगे करके। तो सच में बहुत अच्छे से खा ली। तो ये फ़ायदा हो जाता है, जैसे अब हमारा कार्तिक भी सब्ज़ी खिलाने का तरीका भी एक अलग होता है कि वो किस तरीके से खाता है, तो मैं उस तरीके से उसको बना करके देती हूँ कि ताकि वो पूरी सब्जियाँ खा ले।
तो बस उसका मतलब थोड़ा सा तरीका होता है कि हाँ बच्चे किस तरीके से अपने अपने हिसाब से जो लेडीज़ हैं, माएँ हैं, सब लोग ना अपने अपने हिसाब से सोचती हैं कि कौन कैसे खा पाएगा। तो बस वही मैं भी कर देती हूँ। तो यहाँ पर बस गरम गरम आलू के पराठे भी बन गए हैं और थोड़ी से मसाले मिला दिए थे मैंने आलू के पराठों में हल्के हल्के से। और यहाँ पर देखिए मैंने पराठे जो है वो रख दिए हैं और हस्बैंड का टिफ़िन भी यहीं के यहीं मैं पैक करते जाती हूँ, साइड में रख देती हूँ। फिर बाकी का जो काम है अपना वो देखती रहती हूँ। तो अभी मैंने भी अपने लिए बना लिया है, कार्तिक के जाने के बाद फिर मैं भी एक ठो खा लूँगी। तो मेरा भी नाश्ता जो है ना हो जाएगा। लगभग नौ बजे सवा नौ पे मैं कर लेती हूँ नाश्ता। तो अभी ना देखिए यहाँ पर अभी हल्की सी हल्की सी ना ठंड कम हो गई ना तो देखिए कार्तिक का टोपा है ना वो नहीं लग रहा है। तो ये ऐसा ही करता है, कहता अब अच्छा नहीं लग रहा है तो बच्चे ना ऐसा करते हैं फिर। और बस उसके बाद अभी देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों से इवनिंग के टाइम मिल रही हूँ, कोई चीज़ें ख़त्म हो गई थी, पता नहीं किस तरीके से ये वीडियो एक तो बन गई थी। आ, मतलब मैं बना तो अच्छी रही थी पर कुछ चीज़ सामने आ गया तो वही दिख नहीं पाया आप लोगों को। आ, फिर मैंने हटाया, मुझे लगता है मेरा पर्स ही आ गया था इसीलिए आप लोगों को देख नहीं पाया। तो मुझे दो चीज़ बस ख़त्म हो गई थी घर पे और मुझे ध्यान नहीं आ रहा था, फिर मैं घर गई, फिर दोबारा फिर से आई तो ये निरमा का पैकेट लेना था और शक्कर, बस दो ही चीज़ ख़त्म हो गई थी तो वो मैंने ले ली है। और इसलिए भी हो गई है क्योंकि ग्रोसरी का अभी टाइम हो गया है, महीना हमारा पूछ चुका है, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा है अभी यहाँ पर आने का। तो क्योंकि है ना मुझे अभी लिस्ट भी बनानी पड़ेगी तब जाकर मैं यहाँ दुकान आऊँगी तो सारा महीने का राशन है ना वो लूँगी। तो टाइम तो बहुत ज़्यादा ही हो गया है, महीना ख़त्म हुए। तो जो जो चीज़ ख़त्म हुई तो मैं ले आई फ़िलहाल अभी। यहाँ पर बर्तन भी धुले हुए रखे, उनको जमाने हैं। कार्तिक अपनी पढ़ाई है जो अभी करेगा बोल रहा है। और यहाँ पर ये जो है केक, तो ये हमारे जो डॉक्टर साहब हैं उनका बर्थडे था तो उन्होंने ना केक कटिंग किया वहीं पर और खाए और फिर सारा हम ही लोगों को दे दिए कार्तिक। तो वही घर लाए और हम लोग खा रहे थे, कार्तिक खा रहा था, मैं अपने हस्बैंड का इंतज़ार कर रही हूँ कि वो आएंगे तब हम दोनों खाएंगे। तो यहीं तक थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फैमिली दोस्तों के साथ। चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए मैं मिलूँगी आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.